हाई गाईज, आज के वीडियो में मैं ग्रीन वेट लॉस और डीटॉक्स डाइट दिखा रहे हूँ यह हल्दी फूड और ड्रिंक प्लान है और सब के लिए सेफ है इससे आप 3 किलों तक 3 दिनों में कम कर पाएंगे और इससे आप अपनी भूग और नुट्रिशन कंट्रोल में रख पाएंगे तीन आसान स्टेप से क्या हैं ये तीन स्टेप आईए जानते हैं इस डाइट प्लान से पहला स्टेप है दिन के शुरुवात एक clean green drink से करना ये स्मूदी आप सुभे खाली पेट नाश्टे में भी है इससे बनाने के लिए एक blender ले और आधा कप अननास के pieces डाले अननास यानी pineapple मैं frozen यूज़ कर रही हूँ लेकिन आप fresh भी ले सकते हैं pineapple में bromelan enzyme है जिससे digestion ठीक, सूजन कम और extra fat जलता है ये सारे साल मिल जाता है इनकेस ना मिले तो kiwi यूज़ कर सकते हैं क्योंकि वो भी pineapple की जैसे ही काम करता है अब मैं इन में 1 tablespoon oziva superfood greens and herbs का डाल रही हूँ ये product मैं काफी महिनों से यूज़ कर रही हूँ और इसके काफी अच्छे results हैं जैसे saaf skin और healthy digestion इसे खाली पेट लेने से आपकी skin की health सुधरेगी क्योंकि आपके body का pH level maintain होगा साथ ही आपकी body detox होगी और acne और pimple नहीं होगे ये plant-based, non-GMO और gluten-free है इसमें 8 alkalizing greens हैं जैसे पालक और moringa 34 detox ingredients हैं जैसे आमला और त्रिफला और 10 immunity herbs हैं जैसे masa, ashwagandha, brahmi वगेरा इस super green powder का एक serving हरी सबजियों के 10 serving के बराबर है और इससे आपकी body cell साफ, repair और regenerate होते हैं ये सब के लिए safe हैं और इसे male और females including 12 साल से बड़े बच्चे ले सकते हैं ये super food greens and herbs मैं इसलिए recommend कर रही हूँ कि इसमें बहुत सारे super foods मौजूद हैं और इतने सारे greens normally मिलना मुश्किल है लेकिन अगर आपको किसी कारण ये नहीं मिलता है तो आपके पास जो भी greens available हैं आप उसी use कर लें जैसे moringa powder, spirulina powder, wheat grass powder, barley grass powder वगेरा आप थोड़ी freshness लाने के लिए मैं कुछ पुदीने के पत्ते डाल रही हूँ इनसे भी आपका digestion ठीक रहता है और metabolism और weight loss बढ़ता है थोड़ा सा निम्बू का juice डाले ताकि vitamin C की मात्रा बढ़ जाए और आखिर में मैं एक cup से थोड़ा ज्यादा नारल का पानी डाल रही हूँ नारल के पानी में lauric acid है जिसे खानी पेट पीने से आपकी immunity और metabolism बढ़ता है और इससे वजन कम करने में आसानी होती है साथी नारल के पानी में काफी nutrients और potassium है जो आपकी body के लिए अच्छे है अगर नारल का पानी ना मिले तो साधा पानी ले ले आप सबको अच्छे से blend कर ले एक class में shift करें और आपके दिन का पहला green meal तयार है यह आपका नाश्टा और पहला key step है green drinks पीने से वजन और पेट की चरबी कम होती है और आपकी body detox होती है इससे mental clarity भी improve होती है और sugar levels और cholesterol कम होते है दोपहर में खीरे का रायता लेना है यह रायता असान है बनने में काफी filling है और क्योंकि इसमें calories कम है इसलिए यह perfect diet food है रायता को बनाने के लिए मैं 2% fat वाला plain Greek yogurt ले रही हूँ Greek yogurt इसलिए अच्छा है क्योंकि इसमें आपको double calcium मिलता है लेकिन अगर यह ना मिले तो साथी दही यूज़ कर ले अब एक bowl में 7 tablespoon दही डाले दही में काफी calcium और probiotics है इसमें proteins भी हैं जिन से पेट भरा रहता है और आप मोटे नहीं होते प्लस दही से पेट की चरबी भी कम होती है अब अच्छे से मिलाएं ताकि एक smooth texture मिले अब आदे कपसे थोड़ा ज्यादा grated खीरा ले छिलका ना निकाले क्योंकि यह green diet है हमें जितना हो सके उतने greens यूज़ करने है यह दूसरा key step है इस diet का clean greens खाने है खीरे में zero fat है और इसमें calories भी कम है इसमें 90% पानी है इसे bloating कम होती है और fiber भी काफी है यह आसानी से हर जगे मिल जाता है खीरे को कद्दू कस करने के बाद हलका निचोड ले जो हरा पानी निकलेगा उसे side में रख ले यह खीरे का पानी आप बाद में दही की consistency ठीक करने के लिए यूज़ कर सकते है अब स्वाद अनुसार नमक और काली मिज़ का पाउडर डाले साथी जीरे का पाउडर भी डाले थोड़ी से chopped पुदीने के पत्ते डाल कर अच्छे से मिला ले आखिर में थोड़े और पुदीने के पत्तों से गार्निश करें और खीरे का रायता तयार है शान का मील, key step एक और दो का mix है यानि green पीना और green खाना है इसमें एक cup green tea और कुछ खीरे के pieces खाने है वैसे खीरे जितने चाहें खा सकते हैं ताकि रात के खाने तक भूपना लगे मैंने green tea बनाने के लिए matcha powder यूज किया है अब रात के खाने पे आते हैं ये भी second key step है जिसका मतलब है clean greens खाना रात को एक bowl पालक वाली हरी मूंकी दाल खानी है हरी मूंकी दाल एक powerful source है vegetarian protein और fiber का ये भूग कम करती है क्योंकि पेट भरा रहता है इससे body भी detox होती है और cholesterol कम होता है पालक भी excellent weight loss food है इसमें बहुत सारा iron, fiber और vitamins और minerals है ये low calorie food है और काफी time तक पेट भरा रखता है मूंग दाल बनाना आसान है एक कब मूंग दाल को 3-4 घंटे पानी में भिकाए फिर कूकर में 2-3 सीठी दिला दे pressure निकलने दे और हलका ठंडा कर ले फिर एक पैन में 1 तीस्पून घी डाले अब 1 तीस्पून जीरा डाल दे जब जीरा फूटने लगे तो बारी कटा हुआ अधरक और लेसन डाले मैंने 2 तेबल स्पून लेसन और 1 तेबल स्पून अधरक लिया है जब लेसन हलका ब्राउन होने लगे तो एक कटा हुआ टमाटर डाले जब टमाटर पकने लगे तो मसाले डाल ले जैसे लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और गर्म मसाला मैंने ये सारे मसालें आदा टी स्पून लिये हैं स्वाद अनुसार नमक डाले और मिला ले फिर दो कब पालक के पत्ते आड़ करें फिर एक कब मुंग दाल आड़ करें और दो से तीन मिनिट उबलने दें और अब हमारा ग्रीन डिनर तयार है और ये है पालक वाली हरी मुंग अब तीसरे स्टेप पे आते हैं और वो है एक्सराइज कोई भी आक्टिविटी करें जैसे योगा, फास्ट वॉक, जॉगिंग वगेरा इस स्टेप से स्ट्रेस कम होगा, मेटेबॉलिजम बढ़ेगा और वजन भी कम होगा मील्स के बीच अगर भूक लगे तो ग्रीन टी पीए या खीरे खाए तो इस तरह का हमारा तीन दिन का ग्रीन डायेट होना है साफ सुत्रा, ग्रीन खाना, जिससे आपको मिलेंगे हाई क्वालिटी नूट्रेंट्स और साथी अच्छा खासा इंच और वेट लॉस भी अगर ज्यादर टाइम ये डायेट फॉलो करना चाहते हों तो कुछ और वेराइटीज हरी सबसियों और दाल में लाएं और कुछ फूर्ट्स एड़ कर सकते हैं ताकि बोर ना हो आचा है ये वीडियो आपको पसंद आए वीडियो लाइक, चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन क्लिक करना ना भूले और जल्दी मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ तब तक, थिंक क्लीन और गो ग्रीन बबाई बबाई